नमस्कार, मैं विपिन Bansal, Vastu कंसल्टेंट। हमेशा की तरह आज फिर एक नए विषय पर चर्चा करते हैं। आज का जो विषय है वो है टॉयलेट। जिस घर के SOUTH के भाग में टॉयलेट बनी हुई है, चाहे उनका अपना घर है, फ्लैट है या फ्लोर है, एज पर Vastu SOUTH के भाग में टॉयलेट आना, पानी फर्श पर गिरना घर के अंदर बीमारी आने का कारण बनता है। मेरा जो अपना अनुभव है वो ये कहता है कि जिस घर के अंदर SOUTH के भाग में टॉयलेट बनी हुई है और वहाँ फर्श पर पानी गिरता है तो घर के अंदर बीमारी हमेशा बनी रहती है, बेवजह पैसे का जाना लगा रहता है। आपके यहाँ SOUTH के भाग में टॉयलेट बनी हुई है और कोई ऑप्शन नहीं है कि आप अपनी टॉयलेट को चेंज कर सकें, या आपके यहाँ कोई दूसरी टॉयलेट की ऑप्शन नहीं है कि आप इस टॉयलेट को बंद कर दें। तो ऐसे में आपने करना क्या है, आप अपने घर को रेनोवेट कर रहे हैं, फ्लैट को रेनोवेट कर रहे हैं या नया घर बना रहे हैं, तो उसमें आपने करना क्या है, जो आप SOUTH में टॉयलेट बना रहे हैं, सबसे पहले तो आपको SOUTH के टॉयलेट का फर्श का लेवल पूरे घर के फर्श के लेवल से एक इंच, डेढ़ इंच या दो इंच ऊंचा जरूर करना है। टॉयलेट का फर्श का लेवल किसी भी हालत में घर के किसी भी फर्श के लेवल से नीचा नहीं होना चाहिए, या तो बराबर हो या ऊंचा हो। ऊंचा होगा तो सबसे अच्छा रहेगा। इसमें आपको जो ध्यान रखना है, जो आपने टॉयलेट के अंदर Tiles लगानी है, वॉल Tiles लगानी है और फ्लोर Tiles लगानी है, वो आपने क्रीम कलर की या ऑफ वाइट कलर की ही लगानी है। इसमें आपको एक बात का और ध्यान रखना है, SOUTH की दीवार पर आपने Red कलर जरूर लेकर आना है। इसी के साथ साथ जो आपका वॉश बेसिन है, जो टॉयलेट शीट है, वो भी आपकी आइवरी कलर की ही लगेंगी। आपको अपने टॉयलेट के अंदर जो सेटिंग करनी है वो इस प्रकार से करें जिससे कि आपका दरवाज़ा सेंटर से आ जाए। इसमें आपने दरवाज़ा सेंटर में रखना है, शीट सामने आ जाएगी। जो वॉश बेसिन लगाना है वो वॉश बेसिन आपका ईस्ट वॉल पर आ जाएगा। इसी के साथ जो शावर एरिया है वो आपने टॉयलेट के नॉर्थ की दीवार के साथ लगाना है। इसी के साथ जो बात मैं अब आपको बता रहा हूँ, बहुत सारे घरों में होता क्या है, मैक्सिमम घरों में ऐसा ही होता है कि जो शावर का एरिया होता है उसको टॉयलेट के फर्श के लेवल से आधा इंच नीचे कर दिया जाता है। जो आप SOUTH में टॉयलेट बना रहे हैं, इसमें जो शावर एरिया है उसका फर्श का लेवल नीचा नहीं करना है। इसी के साथ जो शावर एरिया का जो पानी है उसको रोकने के लिए आप यहाँ पर एक दहलीज बनाएं। जब आप ये दहलीज लगवाएं तो वो उस दहलीज की जो ऊंचाई होनी चाहिए वो कम से कम तीन इंच जरूर होनी चाहिए। टॉयलेट के अंदर गीज़र लगाना है तो गीज़र आपका SOUTH वॉल पर लगेगा।
SOUTH वॉल पर SOUTH ईस्ट कॉर्नर की ओर आप अपना गीज़र लगाएं। यदि आप गैस गीज़र लगा रहे हैं और आपके यहाँ ओपन स्पेस है तो मैं ये चाहूँगा कि गैस गीज़र अंदर ना लगाकर उस ओपन एरिया में आप अपना गैस गीज़र लगाएं। अगर आपको लगता है कि इलेक्ट्रिक गीज़र भी आपका बाहर लग सकता है तो उसे भी आप बाहर लगाएं। इस प्रकार आप अपने यहाँ पर SOUTH के अंदर टॉयलेट बनाते हुए इन विशेष बातों का ध्यान रखकर बना सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आप इस टॉयलेट को चेंज कर सकते हैं तो मैं तो ये कहूँगा कि आप इस टॉयलेट को SOUTH के भाग से हटाकर वेस्ट के भाग में या नॉर्थ के भाग में लेकर जाएं। अगर ये लगता है कि आपकी टॉयलेट चेंज नहीं हो सकती तो जो उपाय मैंने आपको बताए हैं ये उपाय करेंगे तो इससे जो आपके घर के अंदर बीमारी आने के कारण है वो काफ़ी हद तक कम हो जाएंगे और जो पैसा आपका गलत जगह बेवजह खर्च होता है वो भी कम हो जाएगा। अब मैं आपको इसमें कुछ बातें और बता रहा हूँ, इसमें जो आपने ध्यान रखना है, सबसे पहले तो आपके यहाँ पानी की लीकेज ना हो, कोई भी टूटी लीक ना हो। यदि कोई टूटी लीक होती है तो उसे साथ ही साथ आप ठीक कराएं। इसी के साथ साथ फर्श के ऊपर गीले कपड़े आपने नहीं डालने, इसके लिए आप टब रखें और गीले कपड़े आप टब के अंदर डाल के रखें। इसी के साथ साथ आपने यहाँ पर एक एग्जॉस्ट फैन भी लगाना है और एक सीलिंग फैन भी जरूर लगाना है। टॉयलेट का इस्तेमाल करने के बाद फर्श को बिल्कुल ड्राई रखें। आपने अपने इस टॉयलेट के अंदर एक क्रीम कलर की, वार्म कलर की लाइट लगानी है, जो आपकी वो लाइट 24 घंटे जलती रहे। इन बातों का आप ध्यान रखते हैं तो आपके यहाँ हेल्थ से संबंधित जो समस्याएं हैं उसमें कमी आएगी। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।